shubham tech में आप सबका स्वागत है। मेरे किसान वीरों, उत्तर प्रदेश सरकार फिर से आपके लिए लेके आ गई है सोलर पंप, पहले आओ पहले पाओ। इसमें क्या है, अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको पहले सोलर पंप मिलेगा। तो इसमें कई तरीके की सोलर पंप हैं, दो हॉर्स पावर की, तीन हॉर्स पावर की, पाँच हॉर्स पावर की, साढ़े सात हॉर्स पावर की, दस हॉर्स पावर की। इसमें कुछ रुपए किसान भाइयों को देना है और बाकी का रुपए अनुदान के रूप में मिलेगा, जो कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार राज्य सरकार दोनों मिलके देंगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, एक एक जानकारी मैं दूँगा और जब रजिस्ट्रेशन इसके स्टार्ट होंगे तो अपने चैनल पे मैं रजिस्ट्रेशन करना भी सिखाऊंगा। लास्ट टाइम जब रजिस्ट्रेशन निकले थे जब भी मैंने आपको सिखाया था, इस बार भी सिखाऊंगा। तो अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दबाया है तो बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा जब मैं आपके लिए वीडियो बनाऊँगा। तो इस बार जो सोलर पंप लगाई जा रही है, सरकार जो लगवा रही है, उसका रजिस्ट्रेशन उन्नीस एक दो हज़ार तेईस यानी उन्नीस जनवरी से सुबह ग्यारह बजे से स्टार्ट हो जाएगा और छः फरवरी तक चलेगा। तो सबसे पहले उन्नीस तारीख को सहारनपुर, मेरठ, अलीगढ़, आगरा मंडल हैं, उनमें जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट होगा। मैं मंडल बोल रहा हूँ, यानी इनके अंदर जितने भी जनपद आते हैं वो सब में रजिस्ट्रेशन उन्नीस तारीख को स्टार्ट हो जाएगा। बीस तारीख को अयोध्या, लखनऊ, बरेली, मुरादाबाद, देवीपीठ, आजमगढ़, बस्ती में चालू हो जाएगा। इक्कीस को कानपुर, प्रयागराज, झांसी, चित्रकूट, वाराणसी, मिर्जापुर, गोरखपुर में स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे विवरण दिया गया है कि आप कितने हॉर्स पावर की समर लगाएंगे तो कितनी आपको टोकन मनी देनी होगी और कितना आपको कृषक अंश देना होगा। तो हर एक की जो टोकन मनी है वो पाँच हज़ार रुपये फिक्स कर दी है। टोकन मनी अमाउंट वो पाँच हज़ार फिक्स है, उसके बाद जो अवशेष कृषक अंश है वो आपको बाद में पे करना होगा। लास्ट ईयर मैंने अपने खुद के पास के गांव में पाँच हॉर्स पावर का सोलर पंप लगाई है। अगर आप वो देखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं आपको सोलर पंप दिखाऊं कितने उसमें पानी निकलता है, ठंड में कितनी कारगर है या नहीं है, तो अगर आप चाहते हैं तो वीडियो पर कमेंट करके बताइए, वो वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर डाल दूंगा अगर आपको देखनी हो तो। तो इसमें देखिए ज़्यादातर लोग हैं वो पाँच हॉर्स पावर, साढ़े सात हॉर्स पावर, दस हॉर्स पावर पर ध्यान देते हैं और बाकी के जो छोटे हॉर्स पावर हैं, दो हॉर्स पावर, तीन हॉर्स पावर, उनकी बुकिंग है वो कम होती है। दस हॉर्स पावर की बुकिंग तो बहुत ही ज़्यादा लोग कराना चाहते हैं, बट इसमें क्या है, लास्ट टाइम केवल जैसे मैं अपने अलीगढ़ जनपद की बात बोलूँ तो दो ही दस हॉर्स पावर की समरसेबल थी, तो ज़्यादा लोगों को मिल ही नहीं पाई, दो ही लोगों को मिलेंगी। अब एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा। अब जैसे मैंने आपको बताया कि दस हॉर्स पावर की दो समर पंप, दो पंप आई हैं, केवल दो लोगों को मिलेंगी, तो जो बुकिंग है वो एक सौ दस परसेंट तक इस बार होगी। लास्ट बार सौ परसेंट तक थी। सौ परसेंट मतलब अगर दो समर, दो दस, दो दस हॉर्स पावर की समर है तो जो बुकिंग है टोटल चार लोग करा सकते हैं। इस बार एक सौ दस परसेंट तक होगी। ओके, और यहाँ पे इसकी कुछ पात्रताएं और शर्त और नियम लिखे हैं। वो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, नंबर पहले में तो ये है कि आपका किसान पंजीकरण हो रखा हो यूपी एग्रीकल्चर पर। नंबर दो, अनुदान पर सोलर पंप की ऑनलाइन बुकिंग हेतु विभागीय वेबसाइट पर अनुदान सोलर पंप हेतु बुकिंग करें, तो यूपी एग्रीकल्चर डॉट कॉम पर आपको बुकिंग करनी है। नंबर तीन है, कृषक की बुकिंग जनपद के लक्ष्य की सीमा से 110 प्रतिशत तक पहले आओ पहले पाओ के सिद्धांत पर की जाएगी। कृषक को ऑनलाइन बुकिंग के साथ 5000 टोकन मनी के रूप में ऑनलाइन जमा करना होगा। तो पहले क्या रहता था, आपको ऑनलाइन बुकिंग करनी है और कोई भी रुपए जमा नहीं कर रहे हैं। इस बार क्या आप बुकिंग करेंगे, पाँच हज़ार रुपये आपको जमा करने हैं। ये सरकार ने मैंडेटरी कर दिया, क्योंकि पहले जो चाहे जिसका मन हो रहा है वो बुकिंग करा देता था, बाद में टोकन मनी जमा नहीं करता था वो, इसलिए सरकार ने ऐसा कर दिया है इस बार। अगला, टोकन कंफर्म के एक सप्ताह के अंदर कृषक को अवशेष कृषक अंश की धनराशि ऑनलाइन टोकन जनरेट करने द्वारा चालान द्वारा इंडियन बैंक की किसी भी शाखा में ऑनलाइन अथवा ऑनलाइन जमा करनी होगी, अन्यथा कृषक का चयन स्वतः निरस्त हो जाएगा, टोकन मनी की धनराशि जब्त की ली कर ली जाएगी। अब यहाँ पे लिखा है कि एक जब आप अपना आपका टोकन टोकन कंफर्म हो जाएगा तो आपको बची हुई जो राशि है वो आपको भरनी है, या तो ऑनलाइन या बैंक में। ये अच्छी सुविधा कर दी इस बार, ऑनलाइन भी हम भर सकते हैं। लास्ट टाइम केवल बैंक में जाके ही भर सकते थे हम। इसमें आगे लिखा है दो एच पी चार, दो एच पी हेतु चार इंच, तीन और पाँच एच पी हेतु छः इंच, साढ़े सात एच, साढ़े सात एम दस एच पी हेतु आठ इंच की बोरिंग अनिवार्य है। ओके, बोरिंग किसान की स्वयं की होगी। सत्यापन के बाद उपयुक्त बोरिंग ना पाए जाने पर टोकन मनी की धनराशि जब्त कर ली जाएगी और आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। तो आपकी क्या बोरिंग होना जरूरी है, ठीक है। इसमें आगे लिखा है, प्रदेश में सिंचाई हेतु विद्युत रहित क्षेत्रों में प्रयोग किए जाने वाले डीजल पंप अथवा अन्य सिंचाई संसाधनों को सोलर पंप में परिवर्तित किया जा सकेगा, तो वो उसे सोलर में कन्वर्ट करवा सकता है। इसमें लिखा है, दोहित एवं अति दोहित क्षेत्रों में नए सोलर पंप की स्थापना की जाएगी, किंतु यदि कृषक सूक्ष्म सिंचाई तकनीक का उपयोग करे तो पूर्व से स्थापित डीजल पंप सेट को सोलर पंप में परिवर्तित किया जा सकता है। 22 फीट तक दो एच पी, पचास फीट तक दो एच पी, तो यहाँ पे लिखा भी है कि आपकी कितने जब वाटर लेवल है तो कितना एच पी आप लगवा सकते हैं। सो, आज की वीडियो में बस यही इन्फॉर्मेशन मुझे दे, देनी थी। आशा करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। स्टिल कोई क्वेश्चन, आपको कोई प्रश्न पूछना है मेरे किसान भाइयों, कमेंट में आप मुझे पूछ सकते हो, उसका जवाब मैं आपको जरूर दूंगा। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ, तो आप मेरा चैनल।